हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं youlikeelectronics। और दोस्तों यहाँ पे आप एक DVD देख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब है। तो इसको हम खोल कर देखेंगे कि इसमें जो Amplifier के लिए जो ऑडियो बोर्ड यूज किया गया है वो हम यूज में ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं खोल के आपको दिखाता हूँ। एक यहाँ पे पावर सप्लाई यूज किया गया है और ये ट्रांसफार्मर यूज किया गया है इस Amplifier Board को चलाने के लिए। तो यहाँ पे डुअल चैनल लगा हुआ है चौवालीस चालीस का और उसको चलाने के लिए ट्रांसफार्मर यूज किया गया है। और यहाँ पे जो आप पावर सप्लाई देख सकते हैं तो ये मदरबोर्ड के लिए जाता है जो कि ये DVD का है। तो ये तो हमारा ख़राब हो चुका है बिल्कुल। यहाँ पे जो ये Amplifier का सेक्शन है इसको सबसे पहले मैं बोर्ड से निकाल लेता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको खोल लिया है। उसके बाद यहाँ पे वायर को हम इसी प्रकार से लगे रहने देंगे। मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों कि यहाँ पे जो ये पैनल लगा हुआ है बेस टेबल वाला, मैं इसको यहाँ से निकाल लेता हूँ। यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं। तो यहाँ पे स्क्रू खोलने के बाद ये डिस्प्ले वाला पैनल निकला है, इसके साथ पोटेंशियोमीटर यहाँ पे है और अलग से यहाँ पे बेस टेबल के लिए पोटेंशियोमीटर दिया गया है। सिर्फ Amplifier वाले सेक्शन को मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ। देखिए ये Amplifier का सेक्शन जो है यहाँ से निकल गया है। यहाँ पर मैं इसको निकाल कर साइड कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पे मैं इस ट्रांसफार्मर को भी निकाल लूँगा, हो सकता है कि ये अच्छा हो। यहाँ पर मैंने ट्रांसफार्मर को भी निकाल लिया है और बाकी इसको मैं साइड में रख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस DVD से ये बोर्ड निकाल लिया है और उसके बाद ये ट्रांसफार्मर मैंने निकाल लिया है। तो आइए इस दोनों को साफ़ कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारा डस्ट इसमें लगा हुआ है और दोनों को चेक करेंगे कि ये हमारा सही है या नहीं है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस बोर्ड को साफ़ कर लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पे ये ट्रांसफार्मर है। तो मैं पहले ट्रांसफार्मर को चेक कर लेता हूँ कि ये सही है या ख़राब है। तो ये जो रेड कलर का वायर होता है यहाँ से 220 वोल्ट एसी सप्लाई देंगे, जो ये प्राइमरी सेक्शन है और ये सेकेंडरी सेक्शन है। तो पहले हम दोनों सेक्शन को चेक करेंगे कि ये हमारा ट्रांसफार्मर सही या ख़राब है। तो मल्टीमीटर को बजर मोड पे हम रख लेंगे और कंटिन्यूटी चेक करेंगे।
तो यहाँ पे किसी भी प्रकार का कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है, मतलब ये ट्रांसफार्मर ख़राब है। मैं सेकेंडरी वाला देख लेता हूँ। सेकेंडरी वाला सेक्शन ठीक है, प्राइमरी वाला ख़राब है, लेकिन प्राइमरी वाला ख़राब है तो ये हमारा ट्रांसफार्मर इसको ख़राब बोल सकते हैं, क्योंकि प्राइमरी में 220 वोल्ट जाएगा नहीं तो ये सेकेंडरी में 12 वोल्ट निकालेगा नहीं। तो इसको मैं साइड में कर लेता हूँ। और यहाँ पे जो ये Amplifier है यहाँ पे, तो बेस टेबल के लिए तो अलग से पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है। बाकी यहाँ पे जो प्लेट देख सकते हैं इसी पे पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन किया गया है। तो पहले मैं 12 वोल्ट का सप्लाई देकर मैं ये चेक करूँगा कि यहाँ पे जो ये आईसी लगा हुआ है ये सही है या ख़राब है। तो मैं यहाँ पे सप्लाई दूंगा, जहाँ पे इसका मेन कैपेसिटर होता है वहाँ पे 12 वोल्ट का सप्लाई दूंगा। तो मैं यहाँ पे एक कनेक्टर कनेक्ट कर लूँगा, यहाँ पे ये कनेक्टर यूज कर लूँगा जिससे मैं इसमें पावर सप्लाई दे सकूँ। तो ये जो मेन कैपेसिटर है ये सबसे बड़ा कैपेसिटर होगा, एक छोटा भी रहता है जो कि बेस टेबल सेक्शन के लिए है। तो ये जो बड़ा कैपेसिटर होगा इसके माइनस और प्लस वहाँ पे हम इसका कनेक्शन कर देंगे, जहाँ पे इसका प्लस होगा और माइनस होगा। यहाँ पे मैंने इस सप्लाई का कर दिया है और यहाँ पे हम सप्लाई देकर देखेंगे कि ये हमारा आईसी सही है या ख़राब है। इसमें मैंने सप्लाई दे दिया है। सबसे पहले तो मैं इसको हीटसिंक को टच करके देखूंगा कि आईसी अगर ख़राब है तो ये ज़्यादा हीट करेगा बिना लोड का। तो यहाँ पे किसी भी प्रकार का हीटिंग प्रॉब्लम इसमें नहीं आ रहा है। अगर ये आईसी ख़राब रहता तो बिना लोड का ही ये हीट होने लगता, लेकिन यहाँ पे ये हीट नहीं हो रहा है। अब मैं यहाँ पे ये चेक करूँगा कि इस Amplifier में जो आईसी लगा हुआ है इस पे सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैं डीसी पे 12 वोल्ट पे इसको रख लूँगा। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करके दिखाऊंगा। एक प्रॉप्स को मैं ग्राउंड के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे देखेंगे कि लगभग 12 वोल्ट आ रहा है सप्लाई के थ्रू, और ये अभी हल्का हल्का हीट हो रहा है। यहाँ पे ये आईसी के एक पिन लास्ट में या शुरू में ग्राउंड में रहता है, तो जिधर ये ग्राउंड होगा उस साइड से अगर हम पॉइंटिंग करें तो 4 नंबर पिन ये सप्लाई का होता है। तो यहाँ पे 12 वोल्ट आना चाहिए। यहाँ पे ये यहाँ पे सप्लाई ओके है। उसके बाद यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पे भी सप्लाई ओके है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 12 वोल्ट आ रहा है, ठीक। तो ठीक इसका आधा जो वोल्ट है इसके स्पीकर आउट पे आना चाहिए। यहाँ पे स्पीकर आउट है, पाँच वोल्ट लगभग आ रहा है और यहाँ पे भी आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे आईसी हमारा बिल्कुल ओके है। जितना सप्लाई यहाँ पे आ रहा है उसका आधा वोल्ट इसके स्पीकर आउटपुट के सेक्शन पे करना चाहिए। यहाँ पे बिल्कुल कर रहा है, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। मतलब ये जो हमारा Amplifier है बिल्कुल ओके है। इसको मैं यहाँ पे सप्लाई को कट कर देता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे स्पीकर को कनेक्ट करके और ऑडियो इनपुट को लगाकर देखेंगे कि ये हमारा Amplifier कैसा वर्क कर रहा है। तो ये दो स्पीकर का वायर है, तो मैं यहाँ पे इसको हटा लेता हूँ और दूसरे कनेक्टर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। स्पीकर का जो कनेक्टर होता है, यहाँ पर मैंने स्पीकर का कनेक्टर कनेक्ट कर दिया। ऑडियो इनपुट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं ये जो तीन पॉइंट बने हुए हैं, तो बीच वाला ग्राउंड है, बाकी ये दोनों लेफ्ट राइट है। यहाँ पे ये वायर अलग है, तो मैं यहाँ से ये वायर को हटा लूँगा। और नॉर्मली यहाँ पे ऑडियो इनपुट के लिए मैं यहाँ पे 3.5 पॉइंट mm जैक यूज कर लूँगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे सिर्फ चेक करना है। ये जो चौवालीस चालीस का जो डिज़ाइन है दोस्तों, बहुत ही पुराना डिज़ाइन है। यहाँ पे इस प्रकार का डिज़ाइन वाले Amplifier अभी नहीं आते हैं। तो आइए, यहाँ पे तो मैंने ये इनपुट के लिए ये पिन लगा दिया है और यहाँ पे मैं स्पीकर को कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं सप्लाई देकर चेक करता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे स्पीकर को कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे पावर सप्लाई दे देता हूँ। ये मेन वॉल्यूम है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ये Amplifier कर रहा है। भले ही पोटेंशियोमीटर पुराना हो तो आवाज़ करकराहट वो एक अलग बात है, लेकिन ये Amplifier हमारा चल रहा है। आइए मैं इसमें ऑडियो इनपुट के थ्रू सॉन्ग को प्ले करता हूँ। यहाँ पर मैंने ऑडियो इनपुट दे दिया है और यहाँ पे ये पोटेंशियोमीटर है जो कि मेन वॉल्यूम है, तो मैं यहाँ से साउंड को बढ़ाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा जो Amplifier है बिल्कुल ओके है और चल रहा है। बेस टेबल को चेक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे इतना पुराना होने के बावजूद भी इसका बेस टेबल काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है।
दोस्तों यहाँ पे जो हमारा Amplifier है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो पोटेंशियोमीटर है ये भी काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है, इसमें किसी भी प्रकार का साउंड प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे जो आप पैनल देख सकते हैं, डिस्प्ले है, बटन है, ये DVD का फंक्शन के लिए ये दिया गया है। ये Amplifier के सेक्शन से इसका कोई मतलब नहीं है, तो ऐसा आप मत सोचें कि ये वाला कैसे चलेगा। तो ये जो डिस्प्ले है ये DVD का जो मदरबोर्ड होता है वहाँ से ये कनेक्टेड होता है, तभी इसमें सप्लाई आता है और तभी ये काम करता है। ऐसा नहीं है कि Amplifier के सेक्शन के ये साथ है और ये इसी के साथ काम करेगा। बाकी यहाँ पे जो Amplifier का सेक्शन है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है। यहाँ पे ट्रांसफार्मर ख़राब था, अगर आपका ट्रांसफार्मर सही है तो यहाँ पे पावर सप्लाई देके जीरो बारह का इसको यूज में ले सकते हो, क्योंकि इस पर ब्रिज रेक्टिफायर बने हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि ये जो हमारा Amplifier Board है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है। अगर आपके पास भी DVD प्लेयर है उसमें Amplifier का ये बोर्ड लगा हुआ है तो कुछ इस प्रकार से आप स्टेप बाय स्टेप चेक करके इसको यूज में ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट वो सही होगा, कुछ ऐसे बोर्ड होंगे जो अभी तक सही होगा। हालांकि ये बोर्ड को ख़राब होने का उतना कोई चांस होता नहीं है, ज़्यादा अगर ख़राब होगा तो आईसी ख़राब होगा तो आप आईसी को यहाँ पे चेंज कर दें। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आईसी को किस प्रकार से यहाँ पे चेक कर सकते हैं, वैसे मेरे चैनल पे काफ़ी सारे ऐसे वीडियो बने हुए हैं कि Amplifier का जो आईसी होता है चौवालीस चालीस का, उसको किस प्रकार से हम पता कर सकते हैं कि ख़राब है या सही है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।